गुड मॉर्निंग किड्स, आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने वाला हूँ जो एक अमेरिका के बहुत बड़े साइंटिस्ट की कहानी है। मैं सबसे पहले ये बता दूँ कि ये स्टोरी क्यों इम्पोर्टेंट है। उन्होंने बहुत सारे इन्वेंशंस किए थे। उनका सबसे बड़ा invention था Electric Bulb. उसके साथ साथ उन्होंने हज़ार से भी ज़्यादा invention किए थे, one thousand, more than one thousand. उसमें से सबसे जो टर्निंग पॉइंट था वो Electric Bulb था। उसके पीछे एक स्टोरी है, उनके बचपन में चलते हम। वो जब छोटे थे, तीन से चार साल की उम्र में होने के बावजूद भी वो बोल नहीं पाते थे। अमूमन ये होता है कि लड़का या लड़की एक साल के होते ही बोलना चलना सीख जाते हैं, बट वो जब तक चार साल के हुए थे तब तक बोल नहीं पाते थे। और उनका जो हेड था, सिर था, वो औसतन जो एवरेज साइज़ होती है हेड की, वो उससे ज़्यादा था और उनका आगे आगे से सिर बहुत चौड़ा था। उन्होंने तकरीबन सात साल की उम्र में स्कूल जाना शुरू किया और आपको जानकर हैरानी होगी कि उन्होंने सिर्फ तीन महीने स्कूल, ट्वेल्व वीक्स स्कूल गए थे और उसके बाद उन्होंने स्कूल छोड़ दिया। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी स्टोरी है। जब उन्होंने एक दिन स्कूल से आए थे तो उनके साथ एक लेटर लेके आए थे। उस लेटर को उनकी माँ ने पढ़ा। उस लेटर में जो भी लिखा था उसको हाइड करते हुए, छिपाते हुए उनकी माँ ने कहा कि आपका बेटा बहुत ज़्यादा होशियार है, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, हमारे पास इतने क्वालिफाइड टीचर नहीं हैं जो उसको पढ़ा सके, तो आप अपने बच्चे को घर पे ही पढ़ाइए। उसके बाद उनकी माँ ने उनको घर पे पढ़ाया और 1879 में उन्होंने Electric Bulb का आविष्कार किया, जो माइक्रोफोन होता है, जो फिल्म प्रोजेक्टर होता है, इस तरह के बहुत सारे आविष्कार किए, छोटे बड़े इलेक्ट्रिक। उन्होंने बहुत बड़ी लेबोरेटरीज भी बनाई। वो शुरू में पेपर बेचते थे, बारह तेरह साल के थे तब अखबार बेचते थे। उन्होंने अपना अखबार बेचना भी शुरू किया, अपना खुद का अखबार भी निकाला। उसके बाद उन्होंने हज़ार से ज़्यादा invention किए, बहुत बड़ी लेबोरेटरीज बनाई, बहुत सारे लोगों को काम दिया। और उन्होंने जब पहला Electric Bulb बनाया था तो उनके बनाए हुए बल्ब का एक प्रदर्शनी लगाई गई थी, एक एग्जीबिशन लगाया था जहाँ पर हज़ारों लोग देखने आए थे। उसके बाद से लोग जैसे दिया जलाकर, कैंडल लाइट जलाकर रोशनी करते थे, तो एक लिमिटेड टाइम तक होती थी, जितना वैक्स है मोमबत्ती में तब तक चलेगा, या जितना दिया में तेल है तब तक चलेगा। तो उनकी इस invention के बाद नॉन स्टॉप रोशनी मिलने लगी लोगों को, और ये बहुत ही बड़ा आविष्कार था जो 1879 में उन्होंने किया था। और उसी साल एक बहुत बड़े वैज्ञानिक का जन्म भी हुआ था, अल्बर्ट आइंस्टीन, जिन्होंने ई बराबर एम सी स्क्वायर रिलेटिविटी से रिलेटेड एक थ्योरी दी थी। बहुत सालों के बाद उनकी माँ का देहांत हो गया और एक दिन ऐसे ही कुछ चीज़ ढूंढते ढूंढते उनको बॉक्स में वही लेटर मिला जो उसके उनके स्कूल से दिया गया था उनके बचपन में। उस लेटर को पढ़ा उन्होंने और उस लेटर में लिखा था कि आपका बच्चा बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, हम इसको और नहीं पढ़ा सकते हैं, आप कृपया करके इसको घर पे ही पढ़ाएं। चिट्ठी में ये लिखा था, बट उनकी माँ ने उनको उल्टा बताया था। एक बच्चा जो उनके स्कूल ने पढ़ाना तक बंद कर दिया और उन्होंने चिट्ठी के थ्रू उनकी माँ को बोल भी दिया कि हम नहीं पढ़ा सकते, इतना कमज़ोर है आपका बच्चा। वही बच्चा आगे चलकर इतना बड़ा वैज्ञानिक बनता है। उन्होंने अपनी एक बुक में भी लिखा है कि एक बच्चा अपनी माँ के कारण बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन गया। तो बच्चों को कभी डिस्करेज नहीं करना चाहिए, जैसे भी कर रहे हैं उनको हमेशा एनकरेज करो। थोड़ा बहुत आपको हेल्प करना पड़ेगा बच्चों को। ऐसा नहीं है कि बच्चे में बहुत सारी कैपेबिलिटीज होती हैं। जो भी बड़े वैज्ञानिक हुए हैं वो रेगुलर स्कूल नहीं गए हैं, इस तरह के रिसोर्सेज नहीं होते थे या फिर बहुत पुअर होते थे, बट उनकी जो मेंटल एबिलिटी है उस पर ज़्यादा वो होना चाहिए। कोई अनयूजुअल चीज़ कर रहा है तो उसको भी करने देना चाहिए बच्चे को, अगर वो हार्मफुल नहीं है तो। तो आपको इनका नाम और डेट और उन्होंने कौन सा आविष्कार किया है, एटलीस्ट वन जो Electric Bulb है वो याद रखना है आपको। Thomas Alva Edison, Thomas Alva Edison 1879 में उन्होंने Electric Bulb का आविष्कार किया है। और ये स्टोरी आप सबको याद होनी चाहिए। Okay, thank you.